वीके न्यूज राश्ट्र के नाम मुस्लिमों की अबादी बढ़ाओ और हर चौराहे नुकड पर जहां मरजी करे वहाँ पर मजार बना दो या फिर मजजित बना लो लेकिन अब सरकार भी जाक गई है सरकार एक एक करके यहाँ पर सभी मजजित और मजारों पर जो वे तरीके से बनी हैं जोवे जमीनों पर बने हैं उन पर बुल्डोजर चलाए जाएगा गुडगाओं का तो आपको यादी होगा जहां पर खुले में लोग नमाज पर ले थे हलाके बाद खटर सरकार भी बीच में आई और बता दिया कि अगर खुले में नमाज कोई करेगा तो उस पर बुल्डोजर जरूर चलाए जाएगा अब इसी से जूड़ी एक बड़ी खबर सामने आए जिस पर अब महजित बड़ी महजित पर यहां पर बुल्डोजर चलने को तयार है जिसके बाद मुस्लिमों में हरका मजगा है पाकिस्तान के सुप्रीम कोट ने कराची के तारिक रूड इलाके में इस्तित मदीना मस्जित को गिराने का आदेश बरकरार रखा है मस्जित परशासन ने एक याचिका दैर कर सुप्रीम कोट से इसकी समिक्षा की मांग की थी लेकिन अब शीर्स अदालत ने याचिका को खारिज कर दिया है मंगलवार को अदालत ने याचिका खारिज करते हुए कहा है कि अदालत अपना फैसला नहीं बदल सकती यह मस्जित तारिक रोट के पास एमिनोटी पार की जमीन पर अवेद रूप से बनाई गई थी पार की जमीन पर एक दरगा और एक कबरिस्तान को भी अवेद तरीके से बनाई गया है इन सभी अवेद निर्माडों को सुप्रीम कोट ने गिराने का आडेश दिया है लेकिन चुकि डीमसी इसके पास जमीन का मालिकाना हक नहीं है इसके लिए पास इस तरह के नोटी जारी करने का अधिकार नहीं है मस्जित को गिराने के कोट के आदेश को जमियत उलिमा इसलाम फजल के तरफ से चनौती दी गई थी दोनोंने कहा था कि अगर इस मस्जित को गुराए गया तो यहां पर खून की नदिया बह जाएंगे और जो भी बीच में आएगा उसको भी तोड़ दिया जाएगा लेकिन कोट तो कोट है कोट ने अपना फैसला बरकरार रखा और उसने बोला है कि जल से जल जितने भी अवेद मजार यहां पर कबरिस्तान और महजित बनी है सभी पर बुल्डोजर गरजेगा और सभी को नहस्ता नबूत कर दिया जाएगा अब आपकी क्या रहा है इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईए और ऐसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे है वीके न्यूस राश्टर के नाबूग